नमस्कार, स्वागत है आपका I N I news India में। मेरी शक्ल, मेरे बाल को देख करके ये मत बोलना, कम से कम कुछ तो धोखे आ ही जाता, क्योंकि इस समय रात के डेढ़ बज चुके हैं तो मेरे लिए थोड़ा मुश्किल है। लेकिन फिर भी मैं रिसर्च कर रहा था तो सोचा क्यों ना आपसे बातचीत कर ली जाए और कुछ रिसर्च का पार्ट भी आपको बता दिए जाए। अब वो रिसर्च अलग टॉपिक पे थी, लेकिन कुछ बात, कुछ फैक्ट्स मेरे सामने निकल करके आते हैं तो सोचा क्यों ना आपसे बातचीत कर ली जाए। एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जब सरकार के हाथ में बहुत सारी चीजें होती हैं तो हम उम्मीदें करते हैं कि हमें डायरेक्टली फायदा भी होना चाहिए। तो आपसे मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या कस्टमर को, कंज्यूमर को, उपभोक्ता को, आम आदमी को, गरीब आदमी को डायरेक्ट बेनिफिट देने में सरकारें आखिर कतराती क्यों हैं, जब परिस्थितियां ही आपके अनुकूल हैं? सरकार चाहे तो हमें आपको सीधे फायदा पहुंचा सकती है, लेकिन नहीं पहुंचाती है। बात मैं कर रहा हूं petrol के दामों की। अब देखिए दोस्तों, बात मैं अगर शुरू करूं तो सिर्फ आपसे मैं ले चलता हूं थोड़ा सा प्रीवियस, यानी कि 2014 से पहले की कहानी। 31 मई 2012 में क्या होता है, भारत बंद का ऐलान होता है। भारत बंद का ऐलान इसलिए होता है क्योंकि उस समय जो, जो petrol के दाम थे, जो Prices थे, बहुत ज्यादा बढ़ रहे थे, हाई, ऑल टाइम हाई चल रहे थे, एटीज में चल रहे थे, 78, 6, 76, 77, 78 के आसपास चल रहे थे। उस समय क्या हो रखा था, ये petrol के दाम बढ़ते जा रहे थे, diesel के दाम बढ़ते जा रहे थे, हमारी जो Economy पर जो इसका असर था, एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा था, और इसकी वजह से जो हमारी Economy पर, अर्थव्यवस्था पर एक, अ, मैं कहूं तो प्रतिकूल असर पड़ रहा था, जिसकी वजह से मैं और आप दोनों, यानी कि एक आम आदमी, गरीब आदमी, सभी लोग महंगाई का सामना कर रहे थे और हमारे पे इसका बुरा असर पड़ रहा था। बीजेपी सरकार आई और इसका मुद्दा उठाया और उसको, अ, कांग्रेस पे दबाव बनाना शुरू कर दिया। ठीक है, गलत इसमें कुछ भी नहीं है, लेकिन आज जब मैं 2020 में खड़ा हुआ हूं, आज परिस्थिति बिल्कुल बदल जाती है। आज डायरेक्ट बेनिफिट हमको मिलना चाहिए था, लेकिन हमें डायरेक्ट बेनिफिट क्यों नहीं मिल रहा है? सीधा सा सवाल है नरेंद्र Modi जी से। आंकड़ों के जरिए अगर मैं आपसे बात करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। 2014 में अगर मैं देखो, पहले आप ये समझ लीजिए, अंतरराष्ट्रीय Market में, International Market में जो Crude Oil की जो कीमत जितनी होगी उसके हिसाब से काफी हद तक हमारे भारत में कितना दाम होने वाला है petrol का, वो तय किया जाता है वहां के Price के हिसाब से। आपको समझ में इतना तो पता होगा। ब्रेकडाउन भी करूंगा, कितना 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 बेस Price होता है और कितना Taxes लग के कितना हमें petrol मिलता है, वो आगे चल के बात करूंगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, 2014 में जब 110 डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से Crude Oil था, जो दाम थे उस वक्त, तो हमें 82, 81, 78 के आसपास हमें petrol के दाम थे उस वक्त पर लीटर हमें पे करने पड़ रहे थे। जब आज 2020 में खड़ा हूं, सरकार नरेंद्र Modi जी की है, आज मात्र 31 डॉलर प्रति बैरल के आसपास कच्चे तेल की कीमत है। 1990 के बाद, गल्फ वॉर के बाद सबसे बड़ी गिरावट यानी कि 30 फीसद की गिरावट है और आज फिर भी हमें बहत्तर रुपया petrol का देना पड़ रहा है। क्यों सरकार हमें डायरेक्ट बेनिफिट आप क्यों नहीं दे रहे हैं? आपको अगर मैं छोटा सा एनालिसिस दे दूं कि 2009 से और 2014 के बीच में अगर आप देखेंगे कांग्रेस के टाइम में Crude Oil कितना रहा करता था, एक एवरेज में बता रहा हूं, वो 70 से लेकर के 110 डॉलर प्रति बैरल रहा करता था। अब अब नरेंद्र Modi की सरकार आती है, शुरुआत के तीन चार साल ले लीजिए आप, उसमें होता क्या है कि नरेंद्र Modi जी का आपने एक भाषण में सुना होगा, बड़ा वायरल हुआ था कि Modi तो नसीब वाला है, क्योंकि उस समय अंतर्राष्ट्रीय जो Market था ना, उसमें कच्चे तेल की जो कीमत थी वो काफी हद तक नीचे गिर गई थी। उसका डायरेक्ट बेनिफिट आपको होना था, लेकिन सरकार ने अपनी जो खजाना था उसको तो भरना ही भरना था और अपनी झोली को और गहरा करते चले गए ताकि खजाना भरता रहे। डायरेक्ट बेनिफिट आपको नहीं दिया। करते करते होता क्या है कि कई बार एक एवरेज है कि 55 से लेकर के 80 डॉलर प्रति बैरल तक गई हैं, लेकिन petrol के दाम कम नहीं हुए, diesel के दाम कम नहीं हुए, लगातार बढ़ाते चले गए। नौ बार सरकार ने, केंद्र सरकार ने Excise Duty बढ़ाई है। इसका मतलब यह हो जाता है कि petrol पर कुछ ग्यारह दशमलव सतहत्तर पैसे बढ़े थे और diesel पे तेरह दशमलव चवालीस पैसे बढ़ते हैं। अब होता क्या है, बढ़ते हैं, सरकार ने बढ़ा दिया, अब सरकार राजस्व कमाने में, जुटाने में लगी रही, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। 2017 में नरेंद्र Modi सरकार एक नया फॉर्मूला लेकर के आती है। वो ये कहती है कि ठीक है, अब ऐसा करते हैं कि अंतरराष्ट्रीय बाजार में जो कच्चे तेल की कीमत होगी उसके हिसाब से हम देश के अंदर petrol के दाम डिसाइड किए जाएंगे और आप उसके हिसाब से पे करेंगे। बहुत अच्छी बात है, यानी कि दाम बढ़ेंगे तो आपको पैसा बढ़ाना बढ़ाना पड़ेगा, बढ़ जाएगा, पैसा देना पड़ेगा, और घटेंगे तो आपको पैसा कम देना होगा, है ना। लॉजिक तो यही बनता है, लेकिन हुआ क्या? कुछ भी नहीं हुआ। 2017 के बाद होता क्या है, जब हमने कई बार हमारे जो पेट्रोलियम मंत्री हैं वो साफ तौर पे ये कहते हैं कि petrol के दाम इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि कच्चे तेल की जो कीमत है वो बढ़ती जा रही है। जब आज 2020 में मैं देख रहा हूं तो इकतीस डॉलर प्रति बैरल है, ये दाम तो घटने चाहिए थे। जब दाम बढ़ेंगे तो पैसा आप ले लेंगे और जब दाम दाम घटेंगे तो आप कुछ नहीं देंगे, आप हमें डायरेक्ट बेनिफिट नहीं देंगे। ये कहां का और कैसा लॉजिक है? आ, आगे बात करेंगे कि आप इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे, आप सरकार के इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्च करती है, इनडायरेक्टली हमारे ऊपर ही खर्च करती है, इस तरह के आप लॉजिक देंगे। चलिए वो तो आगे चल के बात करूंगा मैं, लेकिन फिलहाल उससे पहले मैं आपको बता दूं, थोड़ा ब्रेक डाउन कर लेते हैं कि petrol की जो कीमतें हैं आखिर में होती कितनी हैं और सरकार के Tax और वैट और Excise Duty लगने के बाद ये कितनी हो जाती हैं। जो तेल की कीमतें हैं उसमें तीन लोग बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। एक Excise Duty जो कि केंद्र सरकार लगाती है, केंद्र बोलूंगा तो Modi सरकार लगाती है। एक वैट लगता है जो कि आपका स्टेट गवर्नमेंट लगाती है, मैं योगी आदित्यनाथ कह देता हूं ताकि आपको और समझ में आ जाए। और तीसरा इसमें हो जाता है आपके डीलर का कमीशन।
ये तीनों को मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो petrol का दाम जितना होता नहीं उतने तो Taxes इनके लग जाते हैं, उनका तो रेट इनके फिक्स हो जाते हैं। एग्जाम्पल मैं देता हूं, दिल्ली का ही एग्जाम्पल लेकर चलूंगा, और वहां पर petrol की कीमत इसमें 70 प्लस के आसपास चल रही है। और Excise Duty को सरकार ने कई बार बढ़ाया है, 9% से 21% तक ले गए हैं। Petrol के जो दाम है कुछ उन्नीस रुपए बढ़ जाते हैं और diesel के दाम पंद्रह रुपए बढ़ जाते हैं। और वहीं वैट की बात करूं तो वैट अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग हो जाता है, यानी कि 6% से लेकर के 39% के बीच में अलग-अलग राज्य अपने हिसाब से वैट लगाते हैं petrol पे और आपसे कमाई करते हैं। एग्जाम्पल मैं दूं कुछ, पिछले ही हफ्ते कर्नाटक ने क्या किया है, अपने जो वैट है उसको बढ़ा दिया है। Excise Duty जो सरकार ने लगाई वो लगाई, लेकिन जो, आ, उसके जो, आ, राज्य में, जो स्टेट में जब petrol आएगा, जो वैट लगेगा उस पर बत्तीस से बढ़ा करके 35% कर दिया petrol पे, और diesel पे बढ़ा करके इक्कीस से बढ़ा करके कुछ 24% कर दिया है diesel पे। तो वैट सरकारें अपनी सुविधा अनुसार बढ़ाती चली जाती हैं। अब देखिए दोस्तों, यहां ब्रेक डाउन कर लेते हैं, 70 का petrol क्यों मिलता है। जब बेस Price की बात करते हैं तो 32 का होता है। इसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगा दीजिए, कितना बैठेगा, कुछ 32 पैसे के आसपास। अब इसमें डीलर का कॉस्ट लगा दीजिए। अब डीलर की कॉस्ट जब मैं बोलूंगा, उसका कमीशन मैं बोलूंगा, तो उसमें Excise Duty भी नहीं होगी, उसमें वैट भी नहीं होगा, तो वो कुछ बैठ जाता है बत्तीस दशमलव नौ तीन परसेंट। ये सारे आंकड़े बहुत बड़े हैं, आ, जो बता रहा हूं परसेंटेज बहुत बड़ा है। Excise Duty जो कि केंद्र सरकार लगाती है, यानी कि Modi सरकार लगाती है, वो 19.98 लगता है। अब उसमें डीलर का कमीशन लगा लीजिए, वो 3.55 पैसे लेता है। फिर अब ये petrol जाता है स्टेट में, दैट से कि उत्तर प्रदेश गया, अब वहां पर सरकार ने वैट लगा दिया इसके ऊपर। अब वैट लगाने के बाद कितना होता है, 15.25 का वैट लगता है, जिसमें डीलर का कमीशन भी इंक्लूडेड होता है। यानी कि बेस Price 32 था, आते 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 प्लस माइनस होते होते वो इकहत्तर रुपए का petrol आपके लिए मिल जाता है। ये petrol का ब्रेकडाउन है, सब कमाई करते हैं, एक बहुत बड़ा राजस्व वहां तक जाता है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि बेस Price सबके लिए वही होता है, Excise Duty सबके लिए वही होती है, तो पूरे एक देश में एक समान petrol क्यों नहीं मिल जाता है। दिल्ली में थोड़ा सस्ता मिलता है, मैं जाऊंगा यूपी में थोड़ा महंगा मिल जाएगा, और महाराष्ट्र चला गया सबसे महंगा मिल जाता है। तो सबसे बड़ा मतलब यही है कि वैट अपने हिसाब से सरकारें लगाती हैं। अब देखिए, सरकार petrol के दाम तो बढ़ाती है, घटाती नहीं है, तो इसका जो प्रतिकूल असर है हमारी अर्थव्यवस्था पर, हमारी Economy पर पड़ता है। जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो भी सब मानते हैं कि हाँ सही बात है और सरकार को petrol के दाम और diesel के दाम घटाने चाहिए। अब आपको पता है, देखो ट्रांसपोर्टेशन का आप, आप इस्तेमाल करते हैं, जब दाम बढ़ेंगे petrol diesel के तो भैया सिंपल सी बात है कि पैसा भी आपको देना होगा, है ना। एक एग्जाम्पल ले लो, खाना पीना हम सभी खाते हैं, ठीक है, petrol के दाम बढ़ गए, diesel के दाम बढ़ जाते हैं, तो जो ढुलाई हो रही है, जो ट्रांसपोर्टेशन है, उसके दाम बढ़ेंगे। जब उसके दाम बढ़ेंगे तो भैया सब्जी भी तो खा रहे होगे, सब्जियों के दाम बढ़ जाएंगे, आलू, भिंडी, बैगन, टमाटर, पालक, पनीर, ये सब के आप दाम बढ़ जाते हैं। और वहीं आप फ्रूट्स अगर खाते हैं, अनार हो गया आपका, अंगूर हो गए, चीकू हो गए, और तमाम लगाओ जो लगाना चाहो, कीवी वगैरह हो गई, तो इनके भी दाम बढ़ जाते हैं। तो हमारे, हमारे जो रोजमर्रा की जिंदगी में एक बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। सरकार अगर petrol पे दाम घटा देती है तो सरकार को उसको नुकसान होगा, राजस्व में, उसके रेवेन्यू में नुकसान होगा। तो साहब मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, आप पैसा लगातार कमाते जा रहे हैं, ग्राहकों को आप इसका फायदा नहीं देना चाह रहे हैं और ना ही आप दे रहे हैं। 2014 से लगातार आप कमाते जा रहे हैं, आखिर इन पैसों का इस्तेमाल आप कर कहाँ रहे हैं? आईआरसीटीसी का आपने आईपीओ निकाल दिया, उसमें तो घाटा आपने ले ही लिया, लेकिन उसको बेचना शुरू कर दिया, उसके भी आपने शेयर निकाल दिए। अब एलआईसी के आपने आईपीओ निकालने की तैयारी में आप लोग लग चुके हैं, कई सारी पब्लिक कंपनीज के आपने शेयर बेच दिए हैं और बहुत सारी चीज़ आप बेचने शुरू कर रहे हैं और सौ ट्रेन आपने और निकाल दी, यानी कि प्राइवेटाइजेशन की तरफ आप बढ़ते जा रहे हैं। तो आखिर इन पैसों का किस हिसाब से इस्तेमाल किया जा रहा है? क्योंकि मैंने आपको पिछली बार ही बताया था कि Tax कलेक्शन के मामले में अगर आप देखेंगे तो सरकार की जो नीतियां हैं उसको समझ में आ रही है कि हमने अपने पैर पे कुल्हाड़ी तो मार ली है, अब लेकिन करे क्या, वसूलेंगे तो जनता से ही, नुकसान जनता का भी करेंगे और वसूलेंगे भी उनसे। एसबीआई ने आपसे वसूल लिया है, है ना, तो विजय माल्या और नीरव Modi पैसे लेकर के चले गए, तो मिनिमम बैलेंस के आधार पर बोला कि अगर आपका मिनिमम बैलेंस नहीं होगा तीन हज़ार, दो हज़ार, एक हज़ार अलग अलग सिटीज़ के हिसाब से, तो हम आपसे पंद्रह रुपये प्लस Taxes के हिसाब से पेनल्टी लगाकर आपसे हम मिनिमम बैलेंस का चार्ज ले लेंगे। आज खबर आती है कि अब मिनिमम बैलेंस का चार्ज का जो फंडा था, जिसको लेकर बहुत सारा क्रिटिसिज्म एसबीआई को झेलना पड़ रहा था, बैंक्स को झेलना पड़ रहा था, आ, उसको हटा लिया है। अब जब एसबीआई का घाटा हुआ तो उसने मिनिमम बैलेंस रखा और आपसे पैसा निकाल लिया, जितना नीरव Modi और विजय माल्या लेके नहीं भागे उतना तो एक महीने में उससे ज्यादा कमा के रख लिया। ऐसी ही कुछ सरकार कर रही है। तो अगर पैसा आप कमा रहे हो तो आखिर जा कहाँ रहा है और किस तरह से आप खर्च कर रहे हो, ये भी अपना एक अलग विश्लेषण का बन जाता है। आ, एक वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे अगर कभी वक्त मिला हमें तो। अब देखिए दोस्तों, आप लोग कह सकते हैं कि जीएसटी में अगर Petrol को ला दिया जाएगा तो कितना रेट हो सकता है, आप ये इच्छुक भी हो सकते हैं। जीएसटी में अगर आप लाएंगे तो कोई लग्जरी चीज़ तो है नहीं Petrol, क्योंकि एक आम आदमी, एक आम व्यक्ति इसका इस्तेमाल करता है, तो वो लग्जरी में तो आ ही नहीं सकती। अट्ठाईस परसेंट का जो Tax स्लैब था वो मैं लेके चल रहा हूँ, बहुत वो लग्जरी आइटम्स पे ही लगता है अट्ठाईस परसेंट का Tax. अगर बारह परसेंट का Tax लगता है जीएसटी स्लैब में अगर आप आते हैं तो अड़तीस के आसपास थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा। अठारह परसेंट का लगता है तो चालीस के आसपास आपको देना होगा। अट्ठाईस परसेंट अगर सरकार लगा भी देती है तो तैंतालीस पॉइंट चार चार आपको रुपीस देने होंगे पर लीटर पे। लेकिन आज हम इकहत्तर सेवेंटी वन रुपीज पे कर रहे हैं सरकार को एक लीटर के Petrol पर। बहुत ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं, सिंपल सा लॉजिक आप लगा लीजिए। अब जब कच्चे तेल की कीमत बढ़ी है तो भाई साहब आपने Petrol के दाम बढ़ा दिए, अब जब घटी है तो Petrol के दाम घटने चाहिए कि नहीं चाहिए, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन बताना चाहते हैं। इनसाइट मैंने आपको दे दिया है, कैसा लगा कैसा नहीं लगा मुझे बताइएगा। और सरकार आपके पैसों को कहां कहां किस तरह खर्च करती है और गरीब को जितनी सुविधाएं दी जाती हैं उससे ज़्यादा Taxes गरीब से ले लिए जाते हैं, इस बात को भी अगर आपको समझना है तो इस पोल पे आ जाइए, यस नो में आप बता दीजिए, कभी सोच के वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन I nine news India की जर्नलिज्म को आपको सपोर्ट करना है, फाइनेंशियल तौर पे करना, और जो कि आज के दौर में महंगे होते डाटा के दौर में करना जरूरी महसूस मैं करता हूं। तो आप लोग करेंगे क्या, इंस्टाग्राम पे चले जाइए, इंस्टा मोजो पे चले जाइए, और पेट्रियन पे चले जाइए, वहां मेंबरशिप लीजिए, यूट्यूब की मेंबरशिप लीजिए। वहां मेंबरशिप लेने के बाद हम लोग बातचीत भी करेंगे और वीडियो कॉल पे बातचीत भी हम करते हैं। कई सारे लोगों से बातचीत की भी है और करेंगे भी। तो फिलहाल इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, सुझाव हो तो बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार। खाते रहिए, पीते रहिए और मेरे से सवाल तो पक्का कीजिए कीजिए, साथ में नेताओं से भी करने की कोशिश कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।